नमस्कार एन वेलकम प्रेंट्स मैं सुरज और मैं सुर्ज में आप लोग का भी दंदन करता हूं प्रेंट्स आज मैं आप लोग के लिए लिखाया हूँ कॉरल ड्रो का टुटोरियल चलिए हम लोग सीखते हैं कॉरल ड्रो के अंतरगत कैसे कोई फूल का बेक्ग्राउंड या कोई भी चीज का इमेज टेक्स्ट कैसे क्रियेट करते चलिए सिखते कोई भी डिजाइड मना न इसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कॉरल ड्रो को आपेन करेंगे स्टार्ट में जाएंगे और सर्च करेंगे कॉरल C O R E L कॉरल देखिए सबसे फर्स्ट में दिख रहा होगा कॉरल ड्रो 11 बस इसपे क्लिक किजिए ये देखिए आपका कॉरल ड्रो ओपेन हो रहा अब आपको क्या करना है नवी ग्राफिक पर क्लिक करना है देखिए मेरे कॉरल ओपेन होगा सबसे पहले हम लोग को एक सरकल लेना है तो इसपे क्लिक किजिए देखिए और यहां से सरकल ले लेजिए अब क्या करना है एक सरकल और लेना है तो देखिए कंट्रोल डी से होता है डूबलिकेट जी बिल्कुल आपने सही सुना Ctrl प्लस D से होता है Duplicate Keyboard से प्रेस करना है Ctrl D हो गया Duplicate अब आपको क्या करना इसको Side ले जाना है देखिए इसमें इधर उधर कोई चीज को Save को करने के लिए Cross Chain जो बीच में है इसी पकड़के इधर उधर किया जा सकता है अब आप कीजिए इसको थोड़ा Adjust कर लिजिए अच्छे से अब आपको दोनों को Select करना है तो एक पे क्लिक रखिए Keyboard से Shift बटम प्रेस कीजिए Keyboard से Shift बटम दबाईए और दूसरे पे क्लिक कीजिए ये देखिए दोनों जब Select हो जाएगा ये Cut Out Wallachin बीच में आ जाएगा अब आपको क्या करना है यहाँ पे उपर में जाना है और देखिए यहाँ से Intersect करना है Intersect जी बिल्कुल आपने सही सुना Intersect करना है ये मेरा Overcut गया ये फूल का डिजाइन आ गया अब आपको क्या करना है इस पे क्लिक करना है और Delete कर देजे इस पे क्लिक करना है और Delete करना है ये देखिए मेरा फूल बचे गया अब क्या करना है ये Cross वाले चीन पे क्लिक करना है ये बिंदा को जो देख रहा फूली Stop टाइप इसको यहाँ पकड़के नीचे ले आना है अब इसको थोड़ा सा Rotate करना है माउस से Left Click दबा के थोड़ा सा Rotate केज़े और माउस से Left Click दबा ही रहना चाहिए और Right Click प्रेस कर दिज़े जी आपने बिलकुल सही सुना माउस से Left Click दबा ही रहना चाहिए और Right Click प्रेस कर दिज़े ये हाँ रह जाएगा और अब आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है Ctrl प्लस R ये देखिए मेरा फूल का डिजाई तयार हो गया अब यदि आप चाहते हैं कि ये complete को ग्रूप किया जाए तक Ctrl प्लस A प्रेस करें All Select हो गया अब Ctrl G से Group हो गया Ctrl A से All Select और Ctrl G से Group छोटा कर लेजिए थोड़ा से ये देखिए मेरा एक फूल का डिजाई आगए यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक किजिए सेर किजिए, सब्सक्राइब किजिए थेंक्यू फूर्स वाचिंग, थेंक्यू, थेंक्यू